किसी को भी ये बातें नहीं बताना कि कैसा हमारे घर में बीता जा रहा है, नहीं तो आपको कर देने वाला है ये बातें बर्बाद, जो कि ये बातें बातें किसी को मत बताना, ये सब दस बातें। तो कन्या राशि वाले जातकों, यदि ये बातें आपसे बाहर निकलती हैं तो बाद में आपको पछताना भी पड़ सकता है, जहरीले आदमी से पाला पड़ सकता है। आपको कहेंगे कि आप सभी आप सभी से निवेदन है कि ये सब बातें किसी को ना बताना, ना तो बहुत ही ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग होने वाली है, क्योंकि ये बातों से बड़ा ही खतरा होने वाला है, बड़ा ही आप पछताने वाले हैं। गोपनीय बातें क्या, ये कौन कौन से दस बातें हैं जो कि किसी को नहीं बताना है। तो हेलो मित्रों, जय माता दी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि दस बातें वह कौन सा है जो कि आपको जानना काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि ये दस बातें आपसे यदि निकलती हैं तो आप इसे खुद पर कंट्रोल करके जरूर रखें। तो लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का एक छोटा सा भी पार्ट आप सभी को पसंद आ जाता है, दिल को छू जाता है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल भी आपको समय पर इस चैनल में मिलते रहें और ऐसे ऐसे जानकारी बहुत ही आप पाते रहें। सभी नीतियों जैसा चरणीय बिंदुर विश्व नीति के अलावा हितोपदेश, जातक कथाएं और तमाम नीति कथाओं में हमें जीवन का ज्ञान, नीति और धर्म की शिक्षाएं मिलता है। उन्हीं में से हम खोज कर आपके लिए लाए हैं कुछ ऐसी बातें जो कि आपको दूसरों लोगों से गोपनीय रखनी चाहिए। हमने यहाँ पुराने समय में प्रचलित ऐसे दस बातों को संकलित किया है जो कि पौराणिक किताबों में मिलते हैं। हालांकि आजकल इन बातों का कोई महत्व न रहा, फिर भी कुछ लोग इनको मानते हैं। यदि आप मानते हैं तो अच्छी बात है, न तो घर में कभी भी सुख शांति नहीं बनेगी, कोई काम भी अधूरा रहेगा। कोई व्यक्ति अगर आपसे हर तरीके से आपके राज जानने का प्रयास कर रहा है तो उसे समझ जाना चाहिए कि वह आपका हित से तो कतई नहीं होगी, वह तो बस आपकी शक्ति, कमजोरी, योग्यताएं या बैकग्राउंड को जानना चाहता है। ऐसे लोगों से सावधान हो जाएं जो आपसे खोद खोद कर पूछ पूछ रहे हो। आपको पहला नंबर यह है कि घर परिवार की बातें किसी से शेयर नहीं करनी है। बहुत से ऐसे लोग भी हो जाते हैं जो कि अपने घर की सारी बातें अपने मित्र, रिश्तेदारों या किसी अपरिचित से शेयर कर देते हैं। ऐसे लोग बाद में पछताते के अलावा कुछ भी उन्हें नहीं मिलता है। इससे घर के सदस्यों में आपसी मनमुटाव, अविश्वास की भावना बढ़ती है। घर की बातें घर में ही रहने से जीवन सुखमय बनता है, क्योंकि आप इस बातों को शेयर करते हैं तो उनसे कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है। घर की बातें घर में सीमित रहने से अच्छा होता है। बस आगे आदमी को जिसको सुनाएँगे वह सिर्फ आपकी बड़ाई करेंगे, उसकी नीचाई करेंगे। छोटी मोटी समस्याएँ जीवन में तो किसकी नहीं चलती। पति पत्नी का संसार व्यवहार गोपनीयताएं रखना चाहिए। बहुत से मूर्ख लोग होते हैं, अपनी पत्नी के साथ उनका व्यवहार कैसा है ये भी दूसरों को बता देते हैं। आप अपने परिवार की बातें हमेशा गुप्त रखें, अन्यथा सुनने वाले जो मजे लेकर हट जाएंगे, लेकिन आप बाद में पछताएंगे। दूसरों के सहानुभूति हासिल करने के लिए आप कुछ समय के लिए जरूर राहत महसूस करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन इससे आपकी कमजोरी प्रदर्शित होती है। दूसरा है घर का रहस्य। रहस्य कोई भी चीज़ हो उसे भी नहीं शेयर करनी होंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अपने घर में हर किसी के आंटी कर देते हैं और घर के कोने कोने से सभी को अवगत करा देते हैं। जो लोग आपके विश्वास पात्र हैं उन्हें ज़रूर इसकी छूट दी जानी चाहिए, लेकिन हमने देखा है कि बहुत से ऐसे लोग भी आपके घर में घुस कर उसे देखना चाहेंगे जिनसे आपका कोई खास संबंध और लेना देना नहीं होगा। हालांकि जिस पर आप विश्वास कर रहे हैं वह कितना सही है ये भी देखना आपके लिए बहुत ही जरूरी होने वाला है। पुराने समय में लोग संयुक्त परिवार में रहते थे और उनके घर भी तो बड़े होते थे। ऐसे में ये धारणा प्रचलित हुई कि किसी को भी अपने घर का रहस्य नहीं बताना चाहिए। सभी के कमरे अलग-अलग होते हैं, सभी का अपना व्यक्तिगत जीवन होता है। हालांकि यदि आपके रिश्तेदारों को छोड़कर आपके यहाँ कोई आता जाता रहता है तो ये निश्चित करें कि उसका आना जाना डाइनिंग रूम तक ही सीमित रखें। डाइनिंग रूम तक यानी गेस्ट रूम तक ही उसको सीमित रखने से बेहतर होता है, क्योंकि घर परिवार का व्यक्ति से हटकर कोई दोस्त आता है या गांव घर का आता है या कहीं से आपके प्रचलित आते हैं तो उनसे नज़र गड़ाए और आगे से आगे उसे भेजने की कोशिश जरूर करें। आपका तीसरा नंबर है आपका धन। लोग जानना चाहते हैं कि आप कितना कमाते हैं। यदि आप सीधे सीधे नहीं बताएंगे तो ये लोग दूसरों के तरीके से पूछताछ करके अनुमान लगा लेंगे। यदि आप नहीं बताते हैं उसको सीधे सीधे तो वह आस पड़ोस के व्यक्ति से, आस पड़ोस के लोगों से, आपके रिश्तेदारों से वह पूछताछ करके अनुमान जरूर लगाएंगे। हालांकि आप अपने धन को जितना हो सके गोपनीय रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। इसलिए नहीं कि लोग कर्ज मांग लेंगे और फिर लौटाएंगे नहीं, इसके बाद भी कोई कारण है। धन को अपने परिचित या रिश्तेदारों से गोपनीय ही रखने की सलाह दी जाती है, लेकिन ध्यान रखें कि अपनी पत्नी से गोपनीय रखेंगे तो आपके लिए धन दुखदायक साबित होगा। इसलिए आप इस बारे में अच्छे से सोच विचार अवश्य करें। चौथा नंबर है अपना अपमान। यदि सार्वजनिक रूप से आपका अपमान किया जा रहा है तो उसका जमकर प्रतिकार करें। फिर भी व्यक्ति को बहुत ही से ऐसे मामलों में कभी-कभी मजबूरी वश अपमान झेलना पड़ता है। अपमान को दिमाग में ज़्यादा दिन तक नहीं पालना होगा, बल्कि इस विचार करें कि दोबारा कोई आपके साथ ऐसा नहीं कर पाए। या यह भी याद रखें कि साथ ऐसा नहीं कर पाए, यह भी याद रखें कि आप अपने अपमान को प्रचारित भी नहीं करेंगे। तो फिर कई लोग आपका अपमान करेंगे, लेकिन करने लगेंगे, क्योंकि लोगों को आपके साथ सभी कभी अनुभूति सहानुभूति नहीं रहती है। जो लोग किसी की सहानुभूति अर्जित करना चाहता है वही दूसरे अपमान के बारे में किसी से चर्चा करते हैं। पांचवा नंबर यह है कि अपनी योग्यताएं और कमजोरी, अपनी योग्यताएं क्या हैं, आप क्या कर सकते हैं और कौन चीज में, अंग में या किस चीज में आपकी कमजोरी है, घर परिवार को लेकर कमजोरी है कि किस प्रकार से और कौन सी चीजों से कमजोरी है, ये भी बातें आपको किसी से शेयर नहीं करनी होंगी। हालांकि आपका बहुत सी जगह या मामले में इसे गोपनीयताएं रखना घातक सिद्ध होगा, लेकिन बहुत से मामले ऐसे उजागर करने से आपको लोग कमजोर समझकर आपके साथ गलत व्यवहार करने लगेंगे या आपको मानसिक रूप से दबाने की कोशिश करने लगेंगे। इसलिए इस बारे में आप अच्छे से सोच विचार अवश्य करें कि कब कहां कौन सी कमजोरी गोपनीय रखना है। कमजोरी और योग्यताओं में फर्क करना भी सीखना होगा। नंबर छः, मन की बातें किसी से शेयर नहीं करने हैं। मन में बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जिनको जागा जाहिर करने से आप अपने आसपास के संकट खड़े कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके मन में किसी बात को लेकर अवसाद हो, क्रोध हो, घृणा हो, मन में हजारों तरह के विचार उत्पन्न होते हैं, लेकिन बुद्धिमान मनुष्य उन्हीं विचारों को व्यक्त करता है जो उसके हित में होते हैं। लेकिन इस तरह की बातों को जगह जाहिर करने से आपके संबंध में लोग एक तरह की राय बनाना शुरू कर देंगे और फिर लोग आपकी अच्छी बातों को नहीं सुनने लगेंगे। आप में गुस्से या प्रोडक्शन की चर्चा करेंगे। आपके दस अच्छे कार्य इससे एक मन के विकार के सामने कमजोर पड़ जाएंगे। आपका सातवां नंबर है गुरु मंत्र, साधना और तप। यदि आप इन तीनों में किसी भी प्रकार की बातें शेयर करते हैं तो वह भंग भी हो सकते हैं। यदि आपने किसी गुरु, योग गुरु से दीक्षा ली है तो उसके द्वारा दिया गया गुरु मंत्र गोपनीय रखें। हालांकि गुरु मंत्र कई प्रकार के होते हैं, जैसे ने आपको कुछ ज्ञान दिया हो, कुछ हुनर सिखाया हो, वह भी गुरु मंत्र होते हैं। इसके अलावा यदि आप किसी भी प्रकार की साधना, तप या ध्यान कर रहे हैं तो उसे भी गोपनीय रखें, अन्यथा वह निष्फल हो जाएंगे। यह संबंध में गोपनीयताओं से लाभ मिलता रहेगा। आठवां नंबर है दवा। आप यदि किसी भी प्रकार की दवाई खाते हैं तो उसे गोपनीय रखें। माना जाता है कि दवा का असर भी तब तक रहता है जब तक वह गोपनीय रहता है।
हालांकि कुछ लोग उसे इत्तेफाक रख देते हैं, लेकिन प्राचीन काल में हो सकता है यह किसी विशेष रोग या औषधि के लिए कहा गया हो। पहले के कुछ लोग कुछ लोग दुर्बली वनस्पति जानकर भी होते थे। बहुत से लोग कहते हैं यदि आप दारू पीते हैं तो वह भी तभी तक उचित होता है जब तक उसे गोपनीयताएं भंग ना होती हैं। जिस दिन लोगों को आपके बारे में पता चलता है, समझ लो उसी दिन से आपका पतन भी होना शुरू हो जाता है। आपका नंबर नाइन जो कि आयु होती है। हालांकि कुछ लोग आपकी आयु जानने की कोशिश करते हैं और कुछ जानना चाहते हैं, लेकिन यदि कोई आपसे आपसे बिना किसी कारण आयु पूछता है तो उसे कतई ना बताएं। लेकिन वर्तमान में यह संभव नहीं है कि लाइसेंस, पासपोर्ट या अन्य किसी सरकारी कार्य के फॉर्म भरने का इसका खुलासा करना भी होता है। हालांकि लेकिन कभी-कभी ऐसे मौके या स्थान होते हैं जहां आयु बताना जरूरी नहीं होता है। आजकल अनजान लोग भी पूछ लेते हैं कि कितने वर्ष के हैं आप और कितने साल हुए, तो ये बातें किसी से शेयर नहीं करनी है। दसवां नंबर है दान पुण्य की बातें, जो कि आपने जो भी दान किया है उसे गुप्त रखने की कोशिश करें तो ही आपको लाभ मिल पाएगा। गोपनीय दान देवी देवताओं के नजर में रहता है। जिस दान का व्याख्यान किया जा रहा है उसका फल निष्फल हो जाता है। ये बातें समझ में आपको आ जाती होंगी। मंदिर में दान देने से, किसी गरीब को भोजन करवाने से या किसी भी प्रकार का पुण्य कार्य करने से उसका मुंह से बखान न करें। यदि आपने इसे भी किसी के समक्ष जाहिर कर दिया है तो समझ जाइए कि वह खारिज हो चुका है। यदि कहीं पर आपकी गश्ती होती है, चाहे किसी भी प्रकार का दान पुण्य आप करते हैं तो उसे हल्ला मत मचाइए कि हम इतने हम इतने अच्छे आदमी हैं और हम इस तरह के कार्य करते हैं, इस तरह के हमें खुशियां मिलती हैं, इस चीज में हम ये चीज दिए दान, जो कि ये बातें कभी भी किसी से शेयर नहीं करनी है। आपको ये बातें दस बातें यदि समझ में आ गई तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आप सभी जितने भी दर्शक हैं ये सब कार्य तो जरूर करते होंगे, लेकिन माना जाता है यदि इस दुनिया में सब ऐसा ही व्यक्ति रहे तो दुनिया प्रलय हो जाती है। आपको बताना चाहेंगे आपको इस पार्ट का कोई सा भी पार्ट आप सभी को पसंद आया हो वीडियो तो लाइक करें। माता रानी के सच्चे सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अब इससे लिखें। वीडियो का एक छोटा सा भी पार्ट आप सभी को पसंद ना आया हो, समझ ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में उन्हें जरूर दर्शाने की कोशिश करें, क्योंकि अगले ही आप वीडियो में आपको इसका अपडेट मिल जाएंगी और सारी बातें विज्ञान करके एक एक नंबर का एक एक पार्ट वीडियो आपको मिल जाएंगी।